गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आप सभी ने अपना चैप्टर 19 मानव जीवन का विकास पिछली वीडियो में आधा पढ़ा था, जिसमें आपने जाना था कि आदि मानव ने कैसे खेती करना शुरू किया, कैसे पशुपालन करना शुरू किया, पशुओं को उसने किस तरीके से प्रयोग में लाना शुरू किया। और इसके अलावा और क्या पढ़ा था आपने कि उन्होंने किस तरीके से अपना स्थायी जीवन शुरू किया। स्थायी जीवन यानी पहले वो खाना बदोश जीवन व्यतीत करते थे धीरे धीरे उन्होंने कैसे अपनी झोपड़ियाँ भी बनाकर स्थायी जीवन शुरू किया। तो अब आगे का चैप्टर पढ़ते हैं, ओके? अब देखते हैं कि उन्होंने यात्रा करना कैसे शुरू किया, ओके? अनेक बस्तियों के बनने और आवश्यक सामान को लाने ले जाने के लिए मानव को यात्रा भी करनी पड़ती थी। पहले तो उनका काम एक ही जगह रहकर चल जाता था, परंतु अब जरूरत का सामान एक जगह से दूसरी जगह लाने ले जाने के लिए उनको क्या हुआ, एक जगह से दूसरी जगह यात्रा करने की भी जरूरत पड़ी। शुरू में वो क्या करते थे, पैदल ही चलते थे, फिर उन्हें तो मालूम नहीं था कि कोई सवारी भी हम यूज कर सकते हैं। परंतु बाद में उन्होंने जब जानवरों का प्रयोग शुरू किया था तो उन्होंने सामान ढोने के लिए और उसने जानवरों का प्रयोग करना शुरू कर दिया और खुद भी घोड़े की सवारी करने लगे, तो उससे उन्हें यात्रा करने लगे। अब नदी द्वारा यात्रा, अब मान लिया उन्हें नदी पार करके कहीं जाना है, तो अब उन्होंने सोचा कि कैसे हम जाएं नदी पार करके, नदी में तो घोड़ा गधा ये कुछ चल नहीं सकता ना, तो फिर वो कैसे जाएं। मानव ने देखा कि नदी में लकड़ी के लट्ठे तैरते तैरते दूर तक चले जाते हैं। अब ये भी देखिए उन्होंने कैसे अपने एक्सपीरियंस के आधार पर देखा कि हम कैसे नदी भी पार कर सकते हैं। लकड़ी के लट्ठे होते थे, पेड़ एड़ हवा से टूट गए, लकड़ी का लट्ठा गिर गया, अब वो पानी में बह गया। अब उन्होंने देखा कि लकड़ी का लट्ठा डूबता नहीं है और वो पानी में तैरते तैरते दूर तक चला जाता है। तब उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम भी इससे जा सकते हैं। उसने यह भी देखा कि खोखले तने और भी आसानी से तैरते हैं। अब ये भी उन्होंने देखा कि जो तने खोखले होते हैं वो और भी आसानी से तैरते हुए चले जाते हैं। जो हैवी, बहुत ज़्यादा हैवी होता है वो डूब जाता है, परंतु जो खोखला होता है वो आसानी से तैरता है। फिर उसने वृक्षों को काटकर उनके तनों को खोखला किया। अब इससे उन्हें एक्सपीरियंस और सजेशन भी मिल गया। तो उन्होंने क्या किया, वृक्षों को काटा और जो तने खोखले होते हैं या नहीं है तो उनके तनों को क्या किया, खोखला किया और उसमें बैठकर उसमें बैठकर वो क्या करने लगे, नदी पार करने लगा। यही मानव की पहली नाव थी। तो सबसे पहली नाव कौन सी थी मानव की, कि तने को खोखला करके वो क्या करते थे, उसके अंदर बैठ जाते थे और फिर वो नाव नदी को पार कर लेते थे। कुछ समय बाद कई वह कई लट्ठों या बांसों को जोड़कर बेड़ा बनाना भी सीख लिया। अब वह नदियों द्वारा लंबी लंबी दूरी की यात्राएं कर सकता था। तो उसने कई लट्ठों को जोड़ के और बांसों को जोड़कर क्या किया, बेड़ा बनाना भी सीख लिया। अब वह नदियों द्वारा लंबी लंबी दूरी की यात्राएं करने लगे।
मनु, अब देखते हैं भूमि पर यात्रा कैसे करनी शुरू की। ये तो हो गई नदी पार करने की बात। मनुष्य को अधिकतर भूमि पर ही चलना और सामान ढोना पड़ता था। ज़्यादातर तो भूमि पर ही, ज़मीन पर ही वो चलते थे ना। कई लकड़ियों को जोड़कर उसने बिना पहियों की गाड़ी बनाई। अब आजकल तो आप देखते हैं पहियों वाली गाड़ी चलती है। पहले उसने अपने दिमाग से ही सोचा कि हम कुछ ऐसी गाड़ी बनाएँ जिससे कि हम बिना पहियों वाली गाड़ी बनाएँ जिससे कि हम एक जगह से दूसरी जगह जा सकें। तो कई लकड़ियों को उन्होंने जोड़ा। अब देख रहे हैं ना आप इस पिक्चर में बनी हुई है, इस तरह से लकड़ियों को जोड़ करके उन्होंने बिना पहियों वाली गाड़ी बनाई, जैसे कि वो जानवर खींच सकता है और वो उस पर बैठ सकते हैं और आराम से जा सकते हैं। उस पर भारी सामान रखकर वह उसे स्वयं खींचता या आगे की ओर धकेलता था। इस गाड़ी को स्लेज कहते हैं। उस पर कुछ भारी सामान रख देते थे और उससे वह पहले शुरुआत में तो वह खुद खींचते थे उस गाड़ी को और आगे की ओर धकेलते थे। इस गाड़ी को स्लेज कहते हैं। धीरे धीरे उसने स्लेज को खींचने के लिए जंतुओं का प्रयोग करना। पहले तो वो खुद ही खींचते थे कि उस पर सामान रख देते थे, सामान ले जाने के लिए वह उस गाड़ी का प्रयोग करते थे। परंतु धीरे धीरे उन्होंने सोचा कि जानवर का इस्तेमाल करते हैं। जानवर उस गाड़ी को खींचता था, देखो ये हाथ में पकड़े हुए हैं, वो खींचता जा रहा है, वे इस पर बैठे हैं, सामान भी आ गया और वो इसको इधर से उधर ले जा सकते हैं। अब देखिए, गाड़ी तो उन्होंने बनानी सीख ली। अब गाड़ी में उन्होंने सोचा पहिए की भी ज़रूरत है। बिना पहिए के गाड़ी सही नहीं है, वो जगह जगह ईंट पत्थर कुछ भी आएगा तो परेशानी होगी ना, बीच में अटक जाएगी, कैसे चलेगी वो? तो इसके लिए उन्होंने सोचा पहिए लगाने चाहिए। मानव ने वृक्ष के तनों के गोल लट्ठों को ऊँचे स्थान से नीचे की ओर लुढ़कते हुए देखा। अब ये भी क्या हुआ, उन्हें आइडिया किससे आता था? जो कुछ वो करता होता हुआ देखते थे उन्हीं से ही आइडिया लेते थे। तो उन्होंने देखा कि जो वृक्ष के तने होते हैं ऐसे गोल गोल लट्ठे से, ये लट्ठे होते हैं ना गोल गोल, तो इनको अगर ढलान पर ये ऊपर से नीचे गिर रहे हैं तो ये अपने आप गोल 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 नीचे लुढ़कते हुए आते हैं ना। कोई गोल गोल चीज होती है ऐसे तो वो अपने आप ही लुढ़कते हुए नीचे आती है। तो उन्होंने देखा कि ये इस तरीके से लुढ़कते हुए आते हैं, इसलिए उसने अपनी स्लेज के नीचे गोल लट्ठे रखकर इसे खींचा। अब उन्होंने क्या सोचा, ये जो स्लेज गाड़ी ये देख रहे हैं ना, इसी तो शुरू में ऐसे ही बनाई। उसके बाद उन्होंने देखा कि इसके नीचे अगर हम इन लट्ठों को रख दें तो गोल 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 ये इसके संग संग खींच के आगे लुढ़कते जाएँगे और इस तरह से एक तरह से पहिए का काम करेंगे। अब जब वो ज़्यादा भारी वस्तु रखते थे तो क्या होता था, लट्ठे इधर उधर लुढ़कने लगते थे। तो ये लट्ठे सिर्फ ऐसे ही सरकते जाएँगे, जब भारी वस्तु की वजह से इधर उधर भी खिसक जाते थे तो गाड़ी गिर जाती थी। अब उन्होंने सोचा कि स्लेज के नीचे लुढ़कने वाले लट्ठे लगाने की सोची कि जिससे कि हम ये मतलब पहिए का आकार देने की सोची।
उसने वृक्ष के तने से गोल टुकड़े काटे। ये वृक्ष का तना देख रहे हैं ना, ये क्या है? वृक्ष का तना। अब इससे उन्होंने क्या किया? ऐसे गोल टुकड़े काटे तथा उनके बीच में छेद किया। अब ये गोल टुकड़े काट के इनके बीच में उन्होंने छेद कर लिया। दो गोल टुकड़ों को एक धुरे से जोड़ा। अब दो गोल टुकड़े उन्होंने लिए और उसको यहाँ पे ये धुरा कहते हैं इसको, इससे जोड़ दिया, इधर से उधर जुड़ जाएँगे ना तो गाड़ी बन जाएगी। धुरे पर स्लेज को लगा लिया। अब धुरे पर, इसी धुरे पर स्लेज गाड़ी जो थी उसको लगा लिया। अब उसी स्लेज को उन्होंने देखिए कवर करना सीख लिया कि भाई हमें धूप पानी से बचाव करना है तो उसके लिए हम इसको कवर भी कर सकते हैं। इस प्रकार पहिए वाली गाड़ी बन गई। तो जो आज गाड़ियाँ आप देखते हैं तो उसकी गाड़ियों का आविष्कार कैसे हुआ? इस तरीके से हुआ। पहिए का आविष्कार कैसे हुआ? या आदि मानव ने इस प्रकार से किया पहिए का आविष्कार कि इसको पहले इन्होंने गोल काट कर धुरे से जोड़कर उन्होंने देखा कि इससे हम आसानी से गाड़ी को बना सकते हैं। ये देखिए जो उन्होंने सबसे पहले वो बनानी शुरू की थी ना स्लेज, अब स्लेज गाड़ी में ही क्या है, जानवर भी लग गया उसको खींचने के लिए और पहिए भी लग गए। तो वो जमीन पर घिसटते हुए ना चल के पहिए के सहारे चलने लगी। धीरे धीरे गाड़ी खींचने के लिए बैलों और घोड़ों का उपयोग किया जाने लगा। अब उन्होंने देखा बैल ज़्यादा ताकतवर जानवर है जो गाड़ी को वजन के साथ आसानी से खींच सकता है और घोड़ों का भी उपयोग करने लगे। तो घोड़ा गाड़ी और बैलगाड़ी इस तरीके से बननी शुरू हो गई। गाड़ी से मानव और सामान का आना जाना बहुत सुगम हो गया। अब गाड़ी से एक जगह से दूसरी जगह मानव भी आसानी से जाने लगा और सामान भी। विभिन्न स्थानों के लोगों में आपस में सामान और ज्ञान का लेन देन हुआ। जब हम एक जगह से दूसरी जगह जाते आते हैं, लोगों से मिलते जुलते हैं, तो एक दूसरे के ज्ञान का और सामान का लेन देन हुआ। जो जिसको जो चीज़ आइडिया आया उसने दूसरे को बताया तो दूसरे ने भी उस चीज़ को अप्लाई किया। सामान जो एक जगह उपज होती थी वो दूसरी जगह गई तो उसका सामान का फ़ायदा दूसरों को भी मिला। कुछ समय बाद मानव ने पहिए का प्रयोग मिट्टी के बर्तन बनाने के लिए किया। बाद में उन्होंने पहिए का प्रयोग मिट्टी के बर्तन बनाने के लिए भी किया। कुम्हार होते हैं ना, वो पहिए वाली उनकी कुम्हार की जो वो होती है उसी से ही तो बर्तन बनाते हैं। आज भी कुम्हार चाक, जिसे चाक बोलते हैं, उनके पहिए का ही बना हुआ होता है, पर मिट्टी के बर्तन बनाते हैं। उन्हें धूप में सुखाकर आग में पकाया जाता है जिससे वे अधिक मजबूत होते हैं। तो वो चाक पर मिट्टी के बर्तन बनाते, उन्हें धूप में सुखाकर आग में पका लेते थे जिससे कि वो मजबूत हो जाते थे। तो उन्होंने बर्तन बनाने भी शुरू कर दिए। मानव जीवन में पहिए की खोज एक बहुत महत्वपूर्ण घटना थी। अब मानव जीवन पहिए की जो खोज हुई वो महत्वपूर्ण घटना थी। पहिए में अनेक प्रकार के सुधार किए गए। पहिए के आविष्कार के बाद मानव जीवन में बहुत तेजी से प्रगति हुई। पहिए प्रायः सब प्रकार के वाहनों और मशीनों में प्रयोग किए जाते हैं। तो पहिए पहले ऐसा पहिया बना, धीरे धीरे ऐसा बनाया, फिर साइकिल का पहिया या रिक्शे का पहिया इस तरीके का बना। अब साइकिल रिक्शे से जो गाड़ियों में टायर वगैरह लगते हैं तो ट्रक, कार इस तरीके के पहिए बनने शुरू हुए। तो जैसे जैसे पहियों का आविष्कार होता गया, उसी प्रकार वाहनों का भी आविष्कार होता गया। उसी के प्रकार के वाहन भी बनने लगे और इससे सबसे ज़्यादा मानव जीवन के में सुधार भी हुआ, क्योंकि दूर दूर की यात्रा भी लोग करने लगे, सामान को एक जगह से दूसरी जगह, एक दूसरे के एक्सपीरियंस बांटने लगे और जल्दी ही सब कुछ प्रगति करने लगे सब। धातुओं की खोज, अब क्या हुआ? पहिए का तो आविष्कार हो गया, अब उसके बाद धातुओं की खोज हुई। धातुओं की खोज कैसे हुई? कुछ समय बाद मानव को पता चला कि कुछ पत्थर साधारण पत्थरों से अधिक मजबूत होते हैं। अब जब वो पत्थरों का यूज़ करते थे तो उन्होंने देखा कि कुछ पत्थर तो ज़्यादा मजबूत होते हैं। उसने इन पत्थरों को आग में जलाया और आ, इन्हें आग में जलाने से धातु बन गई। अब उन्होंने जब उन पत्थरों को आग में जलाया तो उससे धातु बनी। इन धातुओं से वह अनेक प्रकार की वस्तुएँ बनाने लगा। अब जब जैसे ये लोहा वगैरह होता है कि नहीं, लोहा, तांबा, ये सभी धातुएँ भी उन्होंने देखा ज़मीन के नीचे से तो अशुद्ध रूप में मिलता है, पत्थरों के मिट्टी के रूप में मिलता है, पर उन्होंने जब उनको जलाया तो उन्हें पता चला कि उससे धातु बनी। अब धातु बनी तो उससे उन्हें बहुत सी मशीनें और औजार बनाने के लिए धातु मिल गई। अनेक प्रकार की वस्तुएँ बनाने लगा। लोहा एक मजबूत धातु है। अब लोहा तो बहुत मजबूत होता है, तो उन्होंने देखा इससे तो हम बहुत सी मशीनें वगैरह बना सकते हैं। मानव ने लोहे से तेज और मजबूत औजार बनाए। तो जो पहले औजार लकड़ी और पत्थर के बनाते थे, अब वो औजार क्या किससे बनने लगे? लोहे से बनने लगे। इन औजारों से मानव ने वृक्षों को काटा। इन औजारों से ही मानव ने वृक्षों वृक्षों को काटने के काम में आने लगे, जैसे आरी वगैरह बनती है ना, और भूमि पर फसल भी उगाई। तब से लेकर आज तक लोहा सबसे अधिक उपयोग होने वाली धातु है। तो उस समय जो लोहे का आविष्कार हुआ, तब से आज तक आप देखते हैं ना लोहे की कितनी सारी चीजें इस्तेमाल में आती हैं, तो बहुत सारी चीजें लोहे की बनती हैं। तो तब से लेकर आज तक सबसे ज्यादा उपयोग में आने वाली धातु कौन सी है? लोहा। अब ये जब इन सभी की खोज हो गई तो धीरे धीरे कैसे बन गया? आज का मानव बन गया। पहिए और धातुओं की खोज से मानव जीवन का बहुत तीव्र गति से विकास हुआ। जब पहियों का आविष्कार हो गया और धातुओं का, तो उससे बड़ी बड़ी मशीनें बनना, धीरे धीरे फैक्ट्रियां बनना शुरू हो गई और आज का मानव अपने जगह पर पहुंच गया। धीरे धीरे उसने यातायात और खेती के नए नए साधन विकसित किए। अब खेती में भी सुधार होने लगा, यातायात में भी सुधार हुआ। उसके पास नई नई खोज और विकास करने के लिए अब अधिक समय था। भाई दिमाग तो सभी के पास था ना, जैसे कि पुराने आदि मानव ने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके यहाँ तक पहुंचाया लोगों को, अब लोगों ने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके इससे आगे लोगों को पहुंचाया। कैसे? उन्होंने कंप्यूटर का आविष्कार करके और तरह तरह की मशीनों का आविष्कार करके उन्होंने इसके आगे तक लोगों को पहुंचाया। अब आज हमारे पास इतनी सब चीज़ें हैं, तो अब इन चीज़ों का हम उपयोग करके और अपने दिमाग का इस्तेमाल करके दुनिया को और आगे पहुंचाएंगे।
आज मानव जीवन बहुत आरामदायक हो गया है। आज हमारे पास क्या है, सभी चीज़ आराम की दायक चीज़ें हैं ना। वह टोटी खोलकर जल ले सकता है। जब पहले जल नदी से लेके आते थे, आज वो नल खोलकर ही हमें पानी मिल जाता है। प्रकाश के लिए जो आग भी नहीं थी उनके पास, अब आज हम बिजली की सुविधा उपलब्ध है। टेलीफोन से हम दूर बैठे सबसे बात भी कर सकते हैं। टेलीविज़न पर हम पूरे देश की घटनाएँ भी देख सकते हैं, देश की क्या संसार की, पूरे विश्व की घटनाएँ, कार्यक्रम सभी देख सकते हैं। परंतु आश्चर्य क्या है, संसार के कुछ भागों में मानव आज भी आदि मानव की भांति जीवन बिता रहा है। आज हम लोग तो शहर में रह रहे हैं, परंतु आज भी जो कुछ भाग ऐसे हैं संसार के जहाँ पर लोग आदि मानव की तरह ही जीवन बिता रहे हैं। वहाँ पर विकास नहीं हुआ है, वहाँ पर लोग इसी तरीके का जीवन बिता रहे हैं। परंतु और सब जगह कैसा है, सभी लोग आज विकसित हो गए हैं। ठीक, तो चैप्टर अच्छा लगा। अब question answer exercise next video में करेंगे। ओके।